प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पहले फ़िलिप कोटलर प्रेसिडेंशियल पुरस्कार से नवाजा गया है।
Political war has broken about over Professor Philip Kotler's award to Prime Minister Modi.
यह पुरस्कार।
लेकिन कोटलर पुरस्कार समझ में नहीं आ रहा है। कौन देता है, क्यों देता है, कौन चुनता है, कैसे देता है, किसी को कुछ नहीं पता।
उनके जो विदेश के सपोर्टर्स हैं, उन्होंने सोचा कि हम एक इमेज देंगे Modi जी को कि वो बहुत इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड है। उसमें बड़ा हानि हुआ प्राइम मिनिस्टर की इमेज पे।
जब भी कोई प्रेस्टिजियस अवार्ड दिया जाता है तो सबसे पहले ये सवाल आता है कि who is on the jury और किस कौन सा ऑर्गेनाइजेशन से दिया जा रहा है।
नमस्कार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को फ़िलिप कोटलर प्रेसिडेंशियल अवार्ड की बहुत बहुत बधाइयाँ, शुभकामनाएँ, बहुत बहुत मुबारक हो नरेंद्र मोदी जी को। लगभग ये आवाज़ें पिछले दो दिन से लगातार सुनाई दे रही हैं। नरेंद्र मोदी की पूरी कैबिनेट ने उनको ऐसा लगता है कि मुबारकबाद दे डाली है ट्विटर पर, और सिर्फ उनके साथ ही नहीं बल्कि उनके जो विपक्षी हैं, जो विरोधी दल हैं, वो भी ट्वीट कर करके जो है मुबारकबाद दे रहे हैं, बधाइयां दे रहे हैं कि एक ऐसा अवार्ड जिसके बारे में कोई नहीं जानता, वो अवार्ड जो है इस देश के प्रधानमंत्री को मिल गया है। अब आप मुझसे पूछेंगे कि इतनी बधाइयों की क्या वजह है, आखिर ये कौन सा अवार्ड है, ये किस लिए जा, दिया जाता है, ये इसकी जूरी कौन है, इससे पहले किस किस को दिया गया है, अभी प्रधानमंत्री को क्यों दिया गया, इससे उन्हें क्या फ़ायदा होने जा रहा है। इन तमाम सवालों के मेरे पास कोई जवाब नहीं है और ज़्यादातर सवालों के जवाब ना हैं कि इस अवार्ड को पहले किसी को नहीं दिया गया, देश के प्रधानमंत्री, किसी भी देश के प्रधानमंत्री को, राष्ट्रीय अध्यक्ष को नहीं दिया गया। इसके अलावा इसकी जूरी में कौन लोग हैं इसको डिस्क्लोज नहीं किया गया। हद तो तब हो गई है कि जो वेबसाइट ये दावा कर रही है कि ये फला फला कंपनी ने जो है इनको अवार्ड दिया है, अब अगर उस वेबसाइट पर आप ये जाएंगे तो आपको इस तरह का कोई पता नहीं मिलेगा, ये वेबसाइट अब खुल भी नहीं रही है। वायर ने इस खबर को ब्रेक किया क्योंकि उन्होंने ये जानने की कोशिश की वायर के संवाददाता ने कि आखिर ये कौन सा अवार्ड है जो हमारे देश के प्रधानमंत्री को मिला है। उन्होंने दो इस तरह की खबरें आप वायर की वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं, लेकिन उन्होंने जब इन्वेस्टिगेशन करने की कोशिश की तो कुछ भी इस जांच में जो है नहीं मिला इस रिपोर्टर को। खासकर मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि जो फ़िलिप कोटलर जिनका जिक्र हो रहा है, जिनको एक बड़ा Marketing गुरु माना जाता है, आ, उनको अवार्ड एंडोर्स करने में, यानी कि ये कहने में कि हाँ ये मेरी तरफ से अवार्ड है, ये कहने में भी लगभग एक दिन का 24 घंटे का समय लग गया, और वो भी उन्होंने ट्विटर के जरिए जो है वो ट्वीट किया है। और ये ट्विटर जो अकाउंट है ये भी वेरीफाइड नहीं है, यानी कि इसे ऊपर वाला ही जानता है, सिर्फ भगवान ही जानता है कि आखिर ये फ़िलिप कोटलर साहब ये कर रहे हैं ट्वीट या फिर उनकी कंपनी की तरफ से कोई कर रहा है, या हो सकता है भारत में बैठकर ही कोई ये ट्वीट कर रहा है इस शर्मिंदगी से बचने के लिए।
Rahul Gandi ने जो है वो बधाई दी और एक तंज किया उनके ऊपर, प्रधानमंत्री के ऊपर कि अवार्ड उन्हें मिल गया है। उमर अब्दुल्ला ने किया और अब शशि थरूर जो है इसे अगले स्तर पर, नेक्स्ट लेवल पर ले गए हैं। उनका ये कहना है कि ये फ़िलिप कोटलर जो अवार्ड मिला है ये पूरे तरीके से फेक है और एक तरह की जो एक नेशनल एम्बेरसमेंट है, एक तरह की राष्ट्रीय शर्मिंदगी है, उससे बचने के लिए नरेंद्र मोदी को इस अवार्ड को वापस कर देना चाहिए। तो फ़िलिप कोटलर जो है उन्होंने बहरहाल मान लिया है कि ये जो है वो अवार्ड उनके लिए दिया गया है, हालांकि अभी आधिकारिक पुष्टि होना बाकी है। लेकिन इससे पहले कि इस मामले में मैं आपको बताऊं कि इस अवार्ड के मायने क्या हैं और क्यों इतनी बेकरारी है, क्यों इतना डेस्परेशन है कि नरेंद्र मोदी को जो है कोई ना कोई अंतर्राष्ट्रीय जो मान्यता है, जो रिकग्निशन है, वो मिलना बहुत ज़रूरी है चुनाव से ठीक तीन महीने पहले। आइए देखते हैं हमारे संवाददाता Raghu Karnad जिन्होंने रिपोर्ट फाइल की है वो क्या बता रहे हैं कि क्यों उन्होंने इस पर जांच करनी शुरू की।
जब भी कोई प्रेस्टिजियस अवार्ड दिया जाता है तो सबसे पहले ये सवाल आता है कि who is on the jury और किस, कौन सा ऑर्गेनाइजेशन से दिया जा रहा है। जब मैंने ये अनाउंसमेंट सुना तो मुझे शक हुआ और मैंने तलाश शुरू किया। इस मतलब उनके वेबसाइट्स पर कोई ख़ास डिटेल नहीं थी और उस अवार्ड का जिक्र भी नहीं। सो तब मेरा शक मजबूत हो गया और फिर उस पहला रिपोर्ट निकलने पर the reporter Aruna Chandrasekhar got in touch with me और उन्हें बताया कि सिद्दीकी का कई सऊदी का कनेक्शंस भी है।
तो वायर की इन दो रिपोर्ट्स के बाद भी कई सवाल जिनके जवाब हमें नहीं मिल रहे हैं, वो ये कि 24 घंटे का समय क्यों लगा उनको अपने अनवेरीफाइड अकाउंट से ट्वीट करने में कि वो एंडोर्स कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि हाँ उनके नाम का इस्तेमाल हुआ है। दूसरी बात, दुनिया के ब, इतने बड़े देश के प्रधानमंत्री को जब अवार्ड दिया जा रहा है तो इसको जो है कॉन्फिडेंशियल क्यों कहा जा रहा है। दूसरी बात, ये तमाम वेबसाइट्स क्यों बंद कर दी गई हैं और जो ससलेंस नाम की कंपनी है जिसको पार्टनर बताया जा रहा है इस अवार्ड में, उसको उसमें जब अलीगढ़ का पता दिया गया तो अलीगढ़ के पते पे जाकर India टुडे टेलीविजन चैनल ने वहां पर देखा और पता चला कि वो रेजिडेंस है, कोई रहता है, किसी का निवास है, वो दरअसल कोई कंपनी भी नहीं है। तो बहुत सारे जो हैं वो सवाल उठ रहे हैं कि आखिर क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों प्रधानमंत्री को इतनी बेकरारी, इतना डेस्परेशन है कि कौन सा International Award उन्हें मिल जाए जिससे वोटर की नज़र में ये पता चल जाए कि दरअसल ये ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो देश को पहले कभी नहीं मिले। कभी ना कभी हमने देखा है पिछले लगातार पाँच सालों के दौरान, लगभग पाँच साल के दौरान एक तरह की एक बेकरारी है, एक तरह की बेचैनी है प्रधानमंत्री के अंदर कि वो ये बताना चाहते हैं कि दरअसल वो किसी भी प्रधानमंत्री की तरह नहीं है या सत्तर साल में जितने प्रधानमंत्री इस देश में रहे हैं ये उनमें से एक नहीं है। वो एक विरासत छोड़ देना देना चाहते हैं, एक तरह की उनके अंदर एक ख़ास बात, अपने को एक ख़ास तरह की शख्सियत बताने की ये जो तमन्ना है, हमने ये अक्सर उनके अंदर देखी है कि वो कुछ ऐसा कर जाना चाहते हैं जो पहले किसी प्रधानमंत्री ने नहीं किया और आने वाला कोई प्रधानमंत्री नहीं कर पाएगा। एक तरह की लेगेसी, एक विरासत वो छोड़ना चाहते हैं, एक तरह की टावरिंग पर्सनैलिटी जो अपने कामों से नहीं बल्कि अपने गानों से, जिसे कहा जाता है, या अपने बयानों से या इस तरह की बातों से कि उन्हें अवार्ड मिल रहा है, वो ये बताना चाहते हैं। तो आप जानते हैं कि अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग अवार्ड मिलते हैं। नोबेल पुरस्कार मिलता है, पूरी दुनिया में इसको माना जाता है, नोबेल पीस पुरस्कार मिलता है, साइंस के लिए मिलता है, इकोनॉमी के लिए मिलता है, बुकर अवार्ड्स मिलते हैं जो कि बेहतरीन साल की नॉवल लिखने के लिए मिलता है, उपन्यास लिखने के लिए। इसके अलावा फिल्मों की दुनिया में अवार्ड्स हैं, साहित्य की दुनिया में अवार्ड हैं, बहादुरी की, ब्रेवरी की दुनिया में जो बहादुरी के लिए अवार्ड दिए जाते हैं वो हैं, भारत रत्न अवार्ड है। लेकिन इस अवार्ड का सिरा पकड़ना बेहद मुश्किल हो रहा है कि आखिर ये अवार्ड क्यों मिल पा रहा है। और इसी अवार्ड के जरिए हम 2019 का जो चुनाव प्रचार है, जो कैंपेन है, हम उसे तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा लगता है कि 2019 के लिए ना तो कोई वादा है, ना कोई नारा है, ना कोई ऐसा ऐसा काम है, ना कोई ऐसी बात है। यहाँ तक कि जो ब्रांड Modi हमें 2014 तक बनाया गया था, दो और पिछले चार साल में इस ब्रांड Modi को बचाने की भरपूर कोशिश की गई, लगता है वो भी अब धीरे धीरे जो प्रतिमा थी वो धीरे धीरे पिघल रही है। आइए देखते हैं Dilip Cherian जो जाने माने Image Guru हैं वो क्या कह रहे हैं कि नरेंद्र मोदी 2019 में किस तरह के उम्मीदवार के तौर पर सामने आना चाहते हैं।
मैं तो ये बहुत असफल ही लगता हूँ। मुझे लगता है कि ये गलत तरीका था और जल्दबाजी में कोई सपोर्टर्स ने कुछ किया। उसमें नॉर्मली प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस में चेक्स एंड बैलेंसेस होते हैं और ये चेक्स एंड बैलेंसेस फेल हो गए इस। तो Modi जी के जो छवि बनाने हैं उनको बहुत सोच समझ के और कई चेक्स एंड बैलेंसेस के साथ आगे चलना है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर का छवि देश का भी छवि होता है। तो अगर इस वक्त कोई भी एस्पेक्ट हो जो एक्सेप्टेबल ना हो तो मुश्किल हो सकता है।
तो जी हाँ, ये कोटलर साहब जिनको मैनेजमेंट के तमाम छात्र इनको जानते होंगे, पूरी दुनिया में इनकी किताबें पढ़ाई जाती हैं और ये बताया जाता है कि दरअसल इनका एक ही सिद्धांत है कि हर एक चीज़ जो हमारे सामने है वो बेची जा सकती है, उसके लिए एक बाजार मौजूद है। कुछ लोग तंज कर रहे हैं, Rahul Gandi ने भी तंज किया है और बाकी लोग भी तंज कर रहे हैं जो नेता हैं कि क्या नरेंद्र मोदी को, चूंकि वो भी Marketing के गुरु हैं, यानी काम ज़्यादा उन्होंने नहीं किया है, कोई उनका परफॉर्मेंस नहीं देखा गया है, लेकिन Marketing वो हर चीज़ की करना चाहते हैं, हर चीज़ को बाजार में सामने रखना चाहते हैं, क्या उनको वाकई ये सही अवार्ड मिला है चूंकि एक Marketing गुरु ने ये अवार्ड दिया है। यानी कि इनका सिद्धांत मैं आपको बता रही थी, कोटलर साहब का, प्रोफेसर कोटलर का सिद्धांत यह है कि हर चीज़ जो है वो बाजार है, हर चीज़ बेची जा सकती है और हर चीज़ के लिए बाजार उपलब्ध है। और कहा हालांकि उन्होंने यह है कि सेल्फलेस सर्विस के लिए जो है नरेंद्र मोदी को ये अवार्ड दिया गया है। तो ये तंज करने का मौका जो है अपने विपक्षियों को और तमाम लोगों को नरेंद्र मोदी ने दिया है। तो साफ तौर पर यह सवाल उठ रहा है कि क्या वाकई नारे, वादे, तमाम तरह का जो कैंपेन है वो अभी तक खोखला नजर आ रहा है।
तो इस वक्त Modi जी का जो प्रॉब्लम है यही है कि Modi जी को अपना ट्रैक रिकॉर्ड डिफेंड करना है, अपने गवर्नमेंट के परफॉर्मेंस को डिफेंड करना है, और सबसे डिफिकल्ट टास्क यह है कि अभी तक Modi जी को ये नहीं पता चल रहा है और किसी को भी नहीं पता चल रहा है कि वो किसके खिलाफ लड़ रहे हैं। Modi जी का इस वक्त का स्ट्रैटेजी ये है कि वो कहना चाहता है कि मैं एक मजबूत सरकार दे सकता हूं और जो भी आएगा वो मजबूरी से सरकार बनाएंगे, क्योंकि उनके पास कई गठबंधनों की सहायता से वो पद पे आ सकता है।
तो Modi जी के आइडियल इमेज स्ट्रैटेजी अगर हम देखें तो ये है कि मैं ही चला रहा हूं और मैं ही सब कुछ आगे जाके करूंगा। पर इसमें प्रॉब्लम यह है कि तब आपने क्या किया वो प्रश्न उभर उठता है और वो ज्यादातर लोग आंसर पॉजिटिव में नहीं दे रहे इस वक्त।
तो यानी सऊदी अरब की कंपनी में काम करने वाला ये शख्स जिसका नाम सिद्दीकी है, उनसे लेकर कोटलर साहब तक जो अमेरिका में प्रोफेसर हैं और ससलेंस जो अलीगढ़ की कंपनी है, इन तमाम लोगों ने मिलकर जो एक तरह का पूरा ऐसा लगता है कि स्वांग रचा है, एक तरह का प्रदर्शन हमारे सामने ये किया है, ये सब कुछ ऐसा लगता है कि ज़ाया हो गया क्योंकि इमेज बनने के बजाय बिगड़ गई है। और यही बात कह रहे हैं Dilip Cherian भी।
एक, एक चीज तो हम देखें कि उनके जो विदेश के सपोर्टर्स हैं उन्होंने सोचा कि हम एक इमेज देंगे Modi जी को कि वो बहुत इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड है और इसीलिए वो कोटलर अवार्ड वाला चक्कर चलाया। उसमें बड़ा हानि हुआ प्राइम मिनिस्टर की इमेज पे। तो मेरे ख्याल में कई लोग कई इमेज के एस्पेक्ट्स के बारे में वो सोच रहे हैं और उनको आ, मेरे ख्याल में आगे आके वो इम्प्लीमेंट करने का टाइम अब से मार्च तक का जो टाइम है वो यूज़ करेंगे। पर Modi जी का जो इमेज इस वक्त है वो सिर्फ तीन चीज़ों पे है। एक, मैं ही सब कुछ चला रहा हूँ। दूसरा, मेरे पास जो, आ, जो सपोर्टर्स हैं उनको मैं आ, जो आश्वासन दिया था ट्वेंटी फोर्टीन में, उसी आश्वासन से मैं आगे भी उनको डिलीवरी करूंगा, ये दिखाऊंगा। और तीसरा यह है कि इतना टाइम कम होता है कोई प्राइम मिनिस्टर के लिए, तो मुझे एक बार और मौका दो।
तो हमें इंतजार है कि अब 2019 का जो चुनाव है उस पे पर्दा हट जाए, उस पे से पर्दा हमारे सामने हट जाए और हमें पता चले कि आखिर किन मुद्दों पर यह चुनाव लड़ा जाएगा। क्या हिंदू मुस्लिम मुद्दे पर चुनाव लड़ा जाएगा, क्या जाति पर चुनाव लड़ा जाएगा, क्योंकि किस तरह से जो कोटे की राजनीति का विरोध करते करते नरेंद्र मोदी और उनकी पार्टी कोटे की ही राजनीति कर रही है। अभी 10% सवर्णों को आरक्षण देने के बाद अब प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में भी आरक्षण की बात आ गई है। तो लगता है कि कोई भी ओरिजिनल आइडिया, कोई भी ओरिजिनल विचार जो है वो उनके पास नहीं है। हम इंतजार करेंगे कि इन अवार्डों से परे नरेंद्र मोदी 2019 के कैंपेन से पर्दा उठाएं ताकि देश की जनता को ये पता चले कि ये चुनाव कैसे होगा।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।